हलोऊ पशुपालग और हम डैरी फर्मर भाइसों आज हम बात करणे वाले हैं हाइलेट पॉडर के बारे में दोस्तों हायलेट पॉडर का जो है मेनीफेक्चर और जो है मार्केटिंग नीट्री जेट पारम कें दोड़ा क्या जाता है दोस्तों मेंली इस पोडर का जो है यूज गावीन पस्वो में क्या जाता है और इस पोडर का किस तरह यूज और किस तरह इसका जो है डोज होता है संपूर्ण जनकाड़ी इस वीडियो के माध्यम से देने का पढ़ियास करेंगे हम इस वीडियो को लाश्ट तक देखे सब्दों में समझ में आ जाए तो दोस्तों इसका जो है इस पोडर का यूज पहली बात ये पोडर प्रेगनेंट पसुओं के लिए ही लावकारी होता है जादा थर और मतलब बिना प्रेगनेंट को भी देंगे तो दूद में वरोतरी करेगा अधर भी जो है रोक वर्दी रो को जो है रोक थाम करेगा इससे निजात मिल सकता है और जैसे की थनेला का समझ से आज कल बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है इस तरह का प्रोगलेम से आप बच सकते हैं दूद में बलड का मातरा जो खून आने लगता है उसको आने से आप अपने पसुओं को बचा सकते हैं और जो है जैसे कि थन से किसी छीमी शे कम दूद आता है किसी से जो है पीव निकलता है बलड फूल जाता है इस तरह के समस्या से आप निचात पा सकते हैं और दोस्तों अगर इसका दूसरी और अगर बात करें तो पसू के पेट में पल रहा बचरा जो है उसको भी बहुत ज्यादा ही फैदा होता है और उसको फुल नुट्रेशन परापत होता है अगर गाय को आप खिलाएंगे तो बचरा को भी बहुत जो है फैदामंद होता है और फुल नुट्रेशन मिलता है उसको भी इसका जो पोडर है दोस्तों इसको खिलाने का जो वीदी है एक पोडर जो है रोज दे देना है परडे जो है ब्याने से जो है बीच से पचीश दिन पहले आप दे सकते है इसको एक एक पोडर जो है परडे दे कोर्स है दोस्तों इस पोडर का जो है पेकिंग जो आता है 50 ग्राम का आता है और 20 पेकेट का एक डिब भी आता है दोस्तों एक बोक्स आता है जिस बोक्स का दाम 460 के एवब अभी 460 परता है और दोस्तों एक पुरिया का जो है खुला भी आप ले सकते हैं इसका अभी 23 रु दोस्तों किसान सब जो है थन बढ़ाने के लिए और चीमी को इंकरीज करने के लिए भी करते हैं तो दोस्तों इसका फैदा अगर आप फस्त व्यात या सकेंड व्यात में अगर देते हैं तो थन में भी विर्दी करेगा थन को जो है बढ़ा करेगा और चीमी को भी बढ़ाए अगर दूसरी या तिसरी व्यात से अधिक जो गय बच्चा दे दी है तो उसको जो है उसका थन को गोल मटोल करेगा किसी परकार का रोग होने से जो है बचाएगा और इसका बहुत ही बेहतरीन रिजल्टा है जो कि हम यूज करके देखे हुए हैं अगर इसका अगर खरीदने की बात है तो आप अपने नजदी की मेडिकल सौफ से आप खरी सकते हैं अगर इससे भी अच्छा अगर जनकारी लेना है और इसको खिलाने से अगर रिजल्ट बेहतर मिलता है तो आप हमें कोमेंट में जरूर बताएगा धन्यवाद